Hey guys this is Auro and मैं लेके आ रहा हूँ DesiGamers आपके प्यारे अमित भाई की टीम की एक एनालिसिस जहाँ पे Esportz Invitational Series के पहले दिन, पहले मैच में जो उनकी गलती थी, जो Optimum Esports के साथ फाइट हुआ था, कहाँ पे गलत गए थे, उसका एक ब्रेकडाउन आपके सामने यहाँ पे रखने वाला हूँ। तो शुरू करेंगे इस पॉइंट पे जहाँ पे आप देख सकते हो कि बीमा शक्ति स्ट्रिप के आसपास के एरियाज पे दो टीम्स हैं, Optimum Esports एंड हमारे सर्वाइवर जैसी देसी आर्मी की स्क्वाड। एंड ऑलरेडी आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी था अमित भाई के पास। यस, अमित भाई ने यहाँ पे कोशिश किया। मैं फिर से आपको रिवाइंड करके दिखाऊँगा कि जो अमित भाई के पास जो रिज का एडवांटेज है, बीमा शक्ति स्ट्रिप आप जानते हो कि एक पूरा स्ट्रिप एरिया है जहाँ पे दोनों साइड के you know mountain ridges जो हम कहते हैं, उस एरिया पे अगर टीम्स होते हैं तो नीचे जो बॉटम हाफ पे जो कंपाउंड होते हैं, जो टीम्स होते हैं उनके लिए मुश्किल हो जाता है फाइट बैक करना। एंड वही चीज यहाँ पे देसी आर्मी के पास एक अपॉर्चुनिटी था, बट यहाँ से चेंज हुआ ये सिनेरियो। कैसे चेंज हुआ ये आपको आगे बताएँगे फाइट के अंदर, जहाँ पे यस अमित भाई के पास एक अपॉर्चुनिटी था माफिया को यहाँ पे टेक डाउन करने का, बट वो थोड़ा सा वहाँ पे मिस आउट हुआ। बट दूसरी तरफ से यहाँ पे जो एक्स मेनिया थे एंड रोमियो गेमर थे, दोनों आप देख सकते हो पोजीशन उनका पुश कर चुके हैं। यस, एक्स मेनिया एंड जो हमारे रोमियो गेमर है ऑलरेडी पुश कर चुके हैं, Optimum Esports के नीचे डाउन द रिज जा चुके हैं। एंड ये एक काफी ज़्यादा डिसएडवांटेज सिचुएशन क्रिएट कर चुका है उनके लिए, क्योंकि आप देख सकते हो कि ये जो रिज का जो पोजीशन है ये काफी बड़ा एडवांटेजेस होते हैं हर एक टीम के लिए। एंड अगर आप बॉटम रिज में चले जाते हो तो आप एक इक्विवेलेंट फाइट के आसपास के एरियाज पे आ जाते हो। Optimum Esports के पास वो जो एडवांटेज था उन्होंने उसको तब्दील कैसे किया एंड DesiGamers की टीम को कैसे टेक डाउन किया, ये आपको पता लग जाएगा। रोमियो गेमर आप देख सकते हो यहाँ पे ऑलरेडी पुश कर चुके थे एंड ये थोड़ा मुझे पॉइंटलेस लगा क्योंकि अमित भाई का जो एचपी था वो काफी ज्यादा कम हो गया था एंड एक्स मेनिया भी उनके पास नहीं थे to give them the cover fire. And वो चीज कभी कभार यू नो वर्कआउट नहीं करता, बैटल रॉयल गेम है, आपको अपने टीममेट का कवर फायर बहुत ज्यादा जरूरी होता है। एंड आप देख सकते हो ऑलरेडी ये आपका जो लेफ्ट फ्रेम है, आपके साइड का जो लेफ्ट फ्रेम है, आप देख सकते हो ऑप्टिमम के अतुल बहुत ज्यादा एक्सपोज कर रहे हैं अपने आप को एंड उनका position I don't think Romeo gamer को पता है एंड उसी चीज का फायदा उठाएँगे अतुल एंड यहाँ पे आई थिंक रोमियो गेमर को टेक डाउन किया जाएगा। एंड ओके, टेक डाउन नहीं किया गया इस मौके पे, बट माफिया ऑलरेडी पुश कर चुके हैं एंड यही चीज यू नो एक हाई रिच पे होने का फायदा रहता है टीम्स को, बट वो Optimum Esports ने काफी अच्छी तरीके से इस फाइट को कन्वर्ट किया। एंड रोमियो गेमर, एंड ये काफी ज्यादा सिग्निफिकेंट मोमेंट है गेम का जहां पे सब कुछ चेंज हो गया देसी आर्मी के लिए। Optimum Esports के अतुल का पोजीशन किसी ने भी रीड नहीं किया उस मौके पे, रोमियो गेमर ने भी नहीं किया, एक्स मेनिया ने भी नहीं किया। अतुल अपने आप को वो कंपाउंड के ऊपर का पोजीशन होल्ड करा के रख रहे थे, उनके पास एक एयूजी था। रोमियो गेमर जैसे ही एक्सपोज किया अपने आप को, एंड फिर से मैं आपको रिवाइंड बैक करके दिखाऊँगा, यस यहाँ पे एक्सपोज जैसे ही किया he will be taken down. Yes आप देख सकते हो, यस यहाँ पे इस मोमेंट पे टेक डाउन हुए एंड माफिया को ऑलरेडी पता लग चुका है, कॉल आउट दिया जा चुका है अतुल की तरफ से। Optimum Esports के प्लेयर्स इस मौके का फायदा उठा के रिज के ऊपर जाएँगे एंड वो क्लोज इन करने का उनको एक मौका मिल चुका था। एंड इस मौके पे जब आपके एक प्लेयर सैक्रिफाइस हो जाते हैं, उनका किल कंप्लीटली फिनिश ऑफ किया जा चुका है। एक्स मेनिया वहां पे पूरा ब्लॉक ऑफ हो गए थे, काफी ज्यादा मुश्किल हो गया था। एंड यहाँ से फॉल बैक करना और ज़्यादा गलत, क्योंकि अपने दुश्मनों को अगर आप पीठ दिखाओगे तो हमेशा यही हो जाता है। प्रियम भी उसी दौरान वहाँ पे पिक ऑफ हो गए, क्योंकि जैसे कि मैंने बताया कि अगर आप अपने दुश्मनों को पीठ दिखाओगे तो ऑब्वियस सी बात है आपको पीठ पे गोली पड़ेगी एंड आप काउंटर करने के लिए वहाँ पे नो राइट पोजीशन पे नहीं रहोगे। बट अभी भी यहाँ पे जो मौका था Optimum Esports ने अपने खेमे में कन्वर्ट कैसे किया, जो रिच पे you know हमारे रोमियो गेमर की टीम थी, जो देसी आर्मी की टीम थी, वही सेम पोजीशन पे आ, हमारे Optimum Esports की टीम ने कब्जा जमाया and same kind of pressure जो देसी आर्मी नहीं बना पाई वही प्रेशर Optimum Esports के प्लेयर्स ने बना के दिखा दिया। बट एक्स मीनिया के पास यहाँ पे अपॉर्चुनिटी था, अमित भाई के पास एक अपॉर्चुनिटी था यहाँ से भाग जाने का और you can say कि रिट्रीव करके पोजीशन बनाने का, ताकि वो थोड़ा सा पोजीशन पॉइंट्स के लिए खेल सके, बट ये भी नहीं हुआ। यहाँ पे एक्स मेनिया वेट कर रहे थे एंड देखिए माफिया के पास ऑलरेडी वो पोजीशन आ चुका था एंड अगर यही रीच का एडवांटेज अगर DesiGamers के प्लेयर्स लेते तो शायद से आउटकम कुछ अलग हो सकता था, बट नहीं हुआ। Optimum Esports के प्लेयर्स ने यहाँ पे खूनी को टेक डाउन किया और you can say हम एक्स मेनिया, क्योंकि आप सभी के चाहिए एक्स मेनिया है वो, एंड एक्स मेनिया को यहाँ पे टेक डाउन किया जाएगा, आप देख सकते हो यस। एंड इसी के साथ ऑलरेडी प्रियम भी टेक डाउन हो चुके थे, पहले रोमियो गेमर को पिक ऑफ किया गया था एंड अभी एक्स मेनिया अकेले अमित भाई बचे हुए थे। अमित भाई के पास इस मौके पे, इस सिचुएशन पे उनके पास एक टावर पे रहने के अलावा कोई अपॉर्चुनिटी नहीं था, बट दो ऑप्शंस रहते हैं यहाँ पे। एक ऑप्शन कि वो यहाँ पे एक्सपोज नहीं करते अपने आप को, शॉट्स नहीं लेते और किसी को पता नहीं लगता कि उनका पोजीशन कहाँ पे है एंड Optimum Esports के प्लेयर्स शायद से यहाँ से फॉल बैक कर सकते थे। बट एक और ऑप्शन था उनके पास, that is कि वो राहिल को, जो कि कुछ देर में यहाँ पे ओपन में भागने की कोशिश करेंगे, उनको टेक डाउन करने का मौका। यस, ये ये मौका एंड I think ये मौका भी उन्होंने गवाया। एंड आप देख सकते हो कि अगर आपका पोजीशन ऐसे मौकों पे जब एक वन we four situation हो जाता है, चाहे अमित भाई क्यों ना हो, कोई भी बेस्ट प्लेयर क्यों ना हो, ऐसे मौकों पे नंबर्स डिसएडवांटेज के चक्कर में आपकी प्लेयर का जो एडवांटेज होता है वो हमेशा टेक डाउन ही होंगे, जो कि यहाँ पे अमित भाई के साथ होगा कुछ ही देर में। आप देख सकते हो एक ग्रेनेड जाएगा यहाँ पे ऑप्टिमम की टीम की तरफ से, चारों के चारों के प्लेयर्स ने, एंड ये grenade and that was the elimination of team survivors. I think यहाँ पे काफी ज्यादा मेसी लगा उनका approach. Survivors you know observatory side पे ड्रॉप किया उन्होंने एंड वहाँ पे एक फाइट में डिसएंगेज करके उन्होंने ये पोजीशन लेने की you know एक डिसीजन लिया बीमा शक्ति स्ट्रिप के आसपास। बट Optimum Esports के साथ उन्होंने एक फाइट में एंगेजमेंट दिखाया एंड जो रिच का एडवांटेज था उसका फायदा नहीं उठा पाए। रोमियो गेमर थोड़ा सा ज्यादा पुश कर गए अलॉन्ग विद एक्समेनिया। मैं कहना चाहूंगा एक्समेनिया के पास मौका था यहाँ पे you know fall back करने का, बट वो जो रिच का एडवांटेज था उन्होंने Optimum Esports को दे दिया। बट Optimum Esports को कॉम्प्लीमेंट देना पड़ेगा कि उन्होंने you know हार नहीं माना, उन्होंने काफी अच्छा रोटेशन पॉइंट दिखाया एंड इस फाइट को जीत के दिखाया। So that was it and I think अगर आपको अच्छा लगा तो not forget to hit the like button and बताइए कि आपको ऐसे कंटेंट पसंद है कि नहीं। So I will make sure कि मैं ऐसे एनालिसिस वीडियो और ज्यादा लेके आऊँ। आपके चहीते टीम कमेंट भी बताइए कि आपके कौन से चहीते टीम है and Esportz Invitational Series में स्पेशली वहां पे काफी सारे ऐसे मैचेस हुए थे, काफी सारे ऐसे मोमेंट्स हुए थे जिनको एनालिसिस एंड ब्रेकडाउन करके मैं आपको बताना जरूर से चाहूंगा।